साथियों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से Teaching Aptitude के 25 प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं जो आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये सारे के सारे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं और आपको पता है कि किसी भी एग्जाम के लिए उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और यहाँ से आपको एक आइडिया भी लग जाएगा कि Teaching Aptitude में कैसे सवाल जो है आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। लास्ट में आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि किसी लोकतांत्रिक कक्षा में एक अध्यापक का कार्य क्या होता है। देखिए, लोकतांत्रिक कक्षा की बात करते हैं जहाँ पे बच्चों को प्रश्न कर, पूछने की आज़ादी हो। ऐसा नहीं कि जहाँ पे बच्चे प्रश्न ना पूछ सके, जहाँ बच्चे को भय में रखा जाए, वह कक्षा लोकतांत्रिक नहीं हो सकता। लोकतांत्रिक का मतलब होता है कि जहाँ पे बच्चे प्रश्न भी पूछ सकते हैं, ठीक है, एक अच्छा माहौल होगा जहाँ पे मतलब कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, कोई बाधा नहीं होगा, ऐसी कक्षा लोकतांत्रिक कक्षाएँ कहलाती है, ठीक है। तो किसी लोकतांत्रिक कक्षा में एक अध्यापक का कार्य क्या होता है कि बिना किसी सलाह और हस्तक्षेप के विद्यार्थियों को पूर्ण रूप चुनाव, स्वतंत्र चुनाव की अनुमति देना। नेक्स्ट है कि विभिन्न विकल्पों में से विद्यार्थियों को बताना कि कौन सा उसमें बुद्धिमत्ता का चयन है। ऑप्शन सी कहता है कि बढ़ते हुए विकल्पों के बीच बच्चों को चयन करने के लिए अधिक योग्य बनाना। ऑप्शन डी कहता है कि विद्यार्थियों के द्वारा स्वयं के लिए चयन करना। देखिए, एक लोकतांत्रिक कक्षा की विशेषता मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जहाँ पे कोई भी बाधा मतलब उत्पन्न ना हो, यानी कि जहाँ पे स्वतंत्र हो और बच्चों को भी मतलब एक ऐसा माहौल मिले कि बच्चा भी प्रश्न कर सकता है, वह भी अपना चुनाव कर सकता है। तो पहला ऑप्शन बेस्ट हो जाएगा कि बिना किसी सलाह और हस्तक्षेप के विद्यार्थियों को पूर्ण रूपेण स्वतंत्र चुनाव की अनुमति देना, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि किसी विद्यार्थी की अगर एक ही समस्या है, अगर वह अध्यापक से पूछता है या पूछती है कि मैं क्या करूं, तो अध्यापक को क्या करना चाहिए। अगर किसी बच्चे की एक समस्या है, अगर वह चाहता है कि टीचर से पूछना, तो उसे क्या करना चाहिए? तो टीचर को क्या करना चाहिए, अपनी क्षमताओं को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थी को प्रक्रिया का मार्ग बताए। नेक्स्ट है कि विद्यार्थियों को बताना कि यदि वह उसके स्थान पर होता तो क्या करता। सी है कि विद्यार्थी से ऐसे प्रश्न पूछना जो उसे मेधावी निर्णय लेने के लिए आवश्यक सूचना उपलब्ध कराया जाए। ऑप्शन डी कहता है कि विद्यार्थी से स्वयं को पहचानने के लिए कहना जिससे कि वह अपने हल करने की क्षमता को पहचान सके। बेस्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि योजना समूह की सर्वश्रेष्ठ राय क्या है। योजना समूह की सर्वश्रेष्ठ व्यक्त राय क्या है। इस क्वेश्चन के अगर हम राइट आंसर के ऊपर चलते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा कि यह बच्चों को अपनी क्षमताओं के अधिकतर उपयोग के लिए प्रोत्साहित करता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्कूल पर्यवेक्षक के प्रभाव का आकलन किसके अनुसार किया जाना चाहिए। देखिए, स्कूल पर्यवेक्षक के प्रभाव का आकलन जो है इसमें से किसके अनुसार किया जाना चाहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शिक्षा के लक्ष्यों के प्रति अधिक से अधिक छात्रों की प्रगति, ऑप्शन नंबर डी होगा। और ये क्वेश्चन आपके 2019 के प्रश्न में, 2019 के एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है। देखिए, एक टीचर का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है, छात्रों के विकास का पूर्ण ध्यान देना, या ऑप्शन बी जब भी आवश्यक हो उप-, उपचारात्मक सहायता प्रदान करना। देखिए, जब भी आवश्यक हो ये शिक्षक का काम नहीं होगा।
प्रभावी शिक्षा प्रदान करना या कक्षा में व्यवस्था और अनुशासन बनाए रखना। देखिए, अनुशासन बनाए रखना ये भी बच्चे के ऊपर ज़बरदस्ती फोर्स नहीं करेंगे। और छात्रों के पूर्ण विकास पर ध्यान देना, बच्चे के विकास पर पूर्ण रूप से ध्यान देना कि उसका विकास किस प्रकार से हो रहा है। अगला कि जैसा कि कक्षा के लिए लागू होता है कि अभिप्रेरणा में शिक्षक की भूमिका अनिवार्य रूप से डैश का विकास विषय होता है। देखिए, अभिप्रेरणा जो होती है दो प्रकार का होता है, एक होता है आंतरिक अभिप्रेरणा, एक होता है बाह्य अभिप्रेरणा। आंतरिक होता है कि जो बच्चा को मतलब खुद से मोटिवेट मिलता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। बाह्य होता है जो बाहरी दबाव में, पुरस्कार के लालच में या घर वालों के लालच में वह उस चीज़ को करता है, मोटिवेशन के माध्यम से उस चीज़ को करता है। और यहाँ पे पूछा कि जैसा कि कक्षा के लिए लागू होता है कि अभिप्रेरण में शिक्षक की भूमिका अनिवार्य रूप से डैश का विषय है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जागरूक और चेतन विद्यार्थियों की ऊर्जा को रचनात्मक दिशा की ओर प्रभावित करने का। अगला क्वेश्चन है कि अध्यापकों का मुख्य उत्तरदायित्व क्या है। देखिए, एक अध्यापक का मुख्य उत्तरदायित्व क्या होता है, तो एक अध्यापक का मुख्य उत्तरदायित्व होता है अध्यापन की तकनीकों के साथ प्रयोग करना। अध्यापन की क्या तकनीकों के साथ प्रयोग करना, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि कक्षा अनुशासन डैश के प्रति उन्मुख होना चाहिए, यानी कि कक्षा का अनुशासन किसके प्रति उन्मुख होना चाहिए। इस क्वेश्चन के अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि व्यक्तिगत और सामाजिक समायोजन के बीच उन्मुख होना चाहिए कक्षा का अनुशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसकी पुष्टि करता है कि विद्यालय को सामाजिक उत्थान में अग्रणी होना चाहिए। कौन सा कथन इसमें से इस बात की पुष्टि करता है कि विद्यालय को सामाजिक उत्थान में अग्रणी होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विद्यालय का प्रगतिशील कार्य, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस कथन को स्वीकार नहीं किया जा सकता है। इसमें कौन सा कथन है जिसको स्वीकार नहीं किया जा सकता है। पहला कि विद्यालय समाज में होने वाले बदलाव से अनिवार्य रूप से प्रभावित होता है, भाई जाहिर सी बात है कि विद्यालय जो है समाज से प्रभावित होता है। अगला कि विद्यालय सामाजिक परिवर्तन के शक्तिशाली कारक है, ये भी सही है। विद्यालय विघटन के प्रबल कारक है, ये भी सही है। लेकिन विद्यालय सांस्कृतिक प्रसार के सामाजिक माध्यम में ये गलत है, ठीक है। ऑप्शन एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर क्या है ना, नहीं नहीं ये भी तो सही हुआ ना। विद्यालय सांस्कृतिक प्रसार के सांस्कृतिक माध्यम में बच्चे को सांस्कृतिक जो है अपने समाज से भी मिलता है, लेकिन विद्यालय विघटन के प्रबल कारक है, ये गलत है आपका, सी गलत होगा, ठीक है। बाकी सभी आपके सही होंगे। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन जो है शैक्षिक अवसरों की समानता की भावना के विरुद्ध है, यानी कि विरुद्ध है, यानी कि आपसे कह रहा है कहीं ना कहीं निगेटिव खोजने के लिए। सरकारी विद्यालय, सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय, नवोदय विद्यालय, हाँ आश्रम विद्यालय जो है सरकारी जो समानता की भावना के शैक्षिक अवसरों की समानता के विरुद्ध है आश्रम विद्यालय, ठीक है। बाकी सभी आपके जो है शैक्षिक अवसरों की समानता के समान आता है। अगला क्वेश्चन है कि विद्यालय अपने कार्यक्रमों के माध्यम से विद्यार्थियों की डैश सहायता करता है। विद्यालय क्या करता है, विद्यार्थियों को कैसे सहायता करता है, उसको सुसंस्कृत बनाने में, ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कक्षा अध्यापन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए। देखिए अगर कक्षाएँ चला रहे हैं आप, एक शिक्षक हैं, तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए शिक्षार्थियों में आत्मविश्वास बढ़ाना, यानी कि शिक्षार्थी किसको कहते हैं, बच्चों को कहते हैं, विद्यार्थियों के अंदर आत्मविश्वास बढ़ाना, या विद्यार्थियों को कुछ पेशे के बारे में प्रशिक्षित करना, या उन्हें उच्च कक्षाओं के लिए तैयार करना, या अधिगम को आसान बनाना। तो आपका काम होना चाहिए विद्यार्थियों में आत्मविश्वास को पैदा करना, यानी कि आत्मविश्वास को बढ़ाने का काम होना चाहिए एक शिक्षक का मुख्य उद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्यालय के शैक्षिक वातावरण पर विपरीत प्रभाव पड़ता है कब। अगर विद्यालय के हम शैक्षिक वातावरण की बात करें तो उसमें विपरीत प्रभाव कब पड़ता है।
जब बच्चे को हमेशा दंड दिया जाए, क्योंकि हमने कहा है कि कभी भी जब सवाल को सॉल्व किया जाएगा तो बच्चों को दंड दे नहीं सकते हैं। बच्चे जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस चैप्टर में, ठीक है। जो कुछ भी है यहाँ पे बच्चा ही है, तो बच्चे के अकॉर्डिंग ही आपको चलना होगा। शिक्षक को बच्चे की रुचि, जो क्षमता है, जो उसकी योग्यता है, उसी के अकॉर्डिंग पाठ्यक्रम का भी निर्माण करना चाहिए। तो हमेशा शारीरिक दंड अगर दिया जाए, बच्चे को दंड दिया ही नहीं जा सकता है, देंगे तो फिर गलत हो जाएगा। अगला है कि आपके दृष्टिकोण से विद्यालय में खेल या क्रियाकलाप कैसा होना चाहिए। आपके नज़रिए में विद्यालय के अंदर जो खेल होगा उससे क्या होता है, उससे बच्चे का मनोगा मनोगामक विकास के लिए आवश्यक होता है। अच्छी बात है, ऑप्शन ए। अगला कि एक अध्यापक अधिक प्रभावी हो जाएगा। एक अध्यापक जो है अधिक प्रभावी कब होगा? ऑप्शन ए, विद्यार्थी उसे विद्यार्थी ऊँचे अंक प्राप्त करता है। क्या अगर विद्यार्थी ऊँचा अंक प्राप्त करता है तो शिक्षक जो है अच्छा माना जाएगा। ऑप्शन बी कहता है कि अध्यापक अच्छी सहायक पाठ्य सामग्री का उपयोग करता है। क्या अच्छी सहायक सामग्री का उपयोग करने से क्या शिक्षक अच्छा हो जाएगा? ऑप्शन सी, वह शिक्षार्थियों की पढ़ाई में निपुणता प्राप्त करने में सहायता करता है। या ऑप्शन डी, वह बच्चों के द्वारा प्रश्न पूछने में सहायता करता है। तो बच्चों के द्वारा प्रश्न पूछने में जो सहायता करता है वही एक अच्छा शिक्षक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी विद्यार्थी के गलत जवाब को निपटने के लिए कौन सा कार्य करना पड़ता है? किसी विद्यार्थी के गलत जवाब को निपटाने के लिए निम्न में से कौन सा कार्य करना पड़ता है? आप एक शिक्षक हैं, अगर विद्यार्थी के गलत जवाब जवाब को निपटाना पड़ेगा तो क्या करेंगे? विषय वस्तु की दोबारा से व्याख्या करनी पड़ेगी? नहीं। बच्चों को बताना होगा कि उसका उत्तर गलत है? नहीं। दूसरे बच्चों को सही बताने के लिए करना? नहीं। हाँ, व्याख्या करना और दोबारा उत्तर देने का मौका देना, दोबारा से उसको मौका देना, ये इसका सही आंसर होगा। हालांकि एक अध्यापक को कक्षा में अपनी आवाज़ कैसी रखना चाहिए? एक शिक्षक को कक्षा के अंदर अपनी आवाज़ कैसी रखनी चाहिए? क्या उच्च स्वर शैली, धीमी आवाज़ नहीं, ऊँची आवाज़ नहीं, समान आवाज़ रखनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला कि शिक्षार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अच्छे तरीके से कैसे विकसित किया जा सकता है? अगर शिक्षक के अंदर वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकसित करना है तो वह कैसे किया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तथ्यों को जांचने परखने के लिए। क्योंकि देखिए जो वैज्ञानिक होते हैं वह तथ्यों को परखते हैं, जांचते हैं, उसके बाद ही उसको स्वीकार करते हैं, ठीक है। तो तथ्यों को जांचने परखने के बाद ही उसको स्वीकार करना सिखाना, तभी बच्चों के अंदर वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकसित किया जा सकता है। समझा सकते हैं उसको कि भाई तथ्यों को जांचने परखने के बाद ही आप उसको स्वीकार करेंगे। नेक्स्ट है कि वार्षिक परीक्षा प्रणाली में उत्पन्न होने वाली अनावश्यक मनोवैज्ञानिक परेशानी से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? देखिए वार्षिक परीक्षा में बहुत सारी परेशानियां होती है, उससे बचने के लिए क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए, केवल आवर्ती परीक्षण करना चाहिए। ऑप्शन बी, शोधक मापदंडों सहित आवर्ती परीक्षण। ऑप्शन बी, दूसरे विद्यालय के अध्यापकों द्वारा परीक्षण या किसी भी तरह का परीक्षण नहीं। देखिए यहाँ पे सही आंसर जो हो जाएगा वो शोधक मापदंडों सहित आवर्ती परीक्षण होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी तभी आपका सही आंसर होगा। अगला कि अभिरुचि परीक्षण प्रयोग किए जाते हैं। देखिए अभिरुचि परीक्षण प्रयोग किए जाते हैं या किसमें, किसी कार्य में सफलता को बताने के लिए। अभिरुचि परीक्षण प्राप्त प्रयोग किए जाते हैं किसी कार्य में सफलता को बताने में। अगला क्वेश्चन है कि अंकों के स्थान पर ग्रेड प्रदान करने की सलाह की जाती है। ये कहा, देखिए देखते हैं ना सीबीएसई बोर्ड में भी ग्रेड दिया जाता है, A grade, B grade, C grade. तो अंकों के स्थान पर ग्रेड क्यों दिया जाता है? सलाह तो इसका इसलिए कि यह मूल्यांकन में होने वाली गलतियों को कम करेगा, यानी कि ये गलतियों को कम करता है। ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला क्वेश्चन है कि कक्षा में सूचना आदान प्रदान और अधिक प्रभावशाली कब माना जाएगा। कक्षा के अंदर सूचना का आदान प्रदान और अधिक प्रभावशाली इफेक्टिव कब माना जाएगा। ऑप्शन है सूचना देने वाला उसी प्रणाली का प्रयोग करता हो जो प्राप्तकर्ता कूटानुवाद कर सकता है, नहीं, ये नहीं होना चाहिए। प्रेक्षक धीरे धीरे परंतु व्यवस्थित रूप से बढ़ता है। ग्राही प्राप्त करने के लिए इच्छुक हो नहीं, अनुकूल वातावरण में क्या, हाँ वातावरण क्या होना चाहिए, अनुकूल होना चाहिए। अगर वातावरण सही है तभी वह चीज़ें इफेक्टिव होगी। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षा का मूल उद्देश्य क्या होना चाहिए। शिक्षा का मूल उद्देश्य जीविकोपार्जन, क्या मतलब अपना जीवन चलाना ही शिक्षा का उद्देश्य नहीं, क्या नौकरी मिलना ही शिक्षा का उद्देश्य है, क्या ज्ञान को प्राप्त करना ही शिक्षा का उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है, विद्यार्थियों के सर्वांगीण विकास को सुगम बनाना, यानी कि शारीरिक सर्वांगीण विकास की बात करें तो सभी पक्षों के विकास की बात करें उसको सुगम बनाना, ऑप्शन नंबर डी होगा। अंतिम क्वेश्चन है कि एक शिक्षक का कार्य क्या होता है। एक शिक्षक का कार्य क्या होता है, विद्यार्थियों को स्वाध्याय में सहायता प्रदान करना, विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए प्रेरित करना, अध्ययन के अनुकूल वातावरण बनाना या विद्यार्थियों को उनकी गलतियां बताना। तो एक शिक्षक का कार्य होता है अध्ययन के अनुकूल वातावरण तैयार करना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से जो भी Teaching Aptitude के सवाल थे हमने 25 क्वेश्चन आपको सॉल्व करा दिए। ये भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था। और आपको सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और आपने कितने क्वेश्चन सही किए ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, ज्वाइन कीजिएगा और आगे की वीडियो का इंतजार कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।